बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है तौसीफ़ इजाज़ और आप देख रहे हैं the easy notes YouTube channel. तो गाइस artificial intelligence के नोट्स जो है वो कंटिन्यू है और आज हम लेक्चर नंबर फाइव में नोट्स देखेंगे कि what is agent and what are the types of agent और इसी तरह what are the terminologies used in agent. ठीक है, तो इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे और मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूँगा। मगर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। ठीक है, तो एजेंट से शुरू करते हैं। तो what is agent? Anything we call agent that can perceive environment through senses and use the effector upon to response upon. ठीक है, तो गाइज यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि किसी को भी हम एजेंट कह सकते हैं, मतलब ह्यूमन भी एजेंट हो सकता है और कोई रोबोट भी हो सकता है और कोई इसी तरह सॉफ्टवेयर हार्डवेयर भी हो सकता है एजेंट। अगर वो क्या सलाहियत रखता हो, उसमें क्या हो, उसमें सेंसेस का जो है चीज़ यूज़ हुई हो, मतलब कि वो सेंस करे या तो वो कैमरा से स्कैन करे या किसी भी और डिवाइस से स्कैन करे। तो यहाँ पे गाइज ह्यूमन की भी बात आई थी, मतलब ह्यूमन के जो सेंसेस है तो उससे किसी चीज़ को, किसी आ, काम को परसीव करना और उसके बाद रिस्पॉन्स करना। ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे, एजेंट कहेंगे। तो अब यहाँ पे हम सपोज कीजिए रोबोट की बात करते हैं, तो रोबोट क्या कर क्या करता है, कैमरे के थ्रू स्कैन करता है चीज़ों को। अब कैमरे के थ्रू सेंस वो रखता है, उसके बाद वो क्या करता है, उसमें इफेक्टर्स लगे होते हैं। ठीक है, इफेक्टर्स जिस तरह हमारे में मतलब हम हमारे हाथ है, पैर है, ठीक है, या हमारी आंखें हैं या हमारी ज़ुबान है, तो ये हमारे इफेक्टर्स है, इससे हम रिस्पॉन्स देते हैं। तो इसी तरह रोबोट के भी मतलब मुख्तलिफ पार्ट्स हो सकते हैं जिससे वो रिस्पॉन्स देगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या बात की कि एनीथिंग we called agent जो परसीव करे एनवायरनमेंट को, सेंस करे, मतलब सेंसेस के थ्रू एनवायरनमेंट को परसीव करे और इफेक्टर के थ्रू उसको रिस्पॉन्स दें। तो फॉर एग्जांपल ह्यूमन एजेंट्स जो है, अगर ह्यूमन एजेंट्स मतलब अगर हम हम अपनी बात करें तो हम अगर किसी रूम में एंटर होते हैं तो हमें ये पता चल सकता है कि यहाँ पे गर्मी है या सर्दी है या मौसम कैसा है। ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे, एजेंट कहेंगे। ठीक है, तो as we know that agent works and या acts in an environment, so that environment may have different agents। ठीक है, तो गाइज यहाँ पे बात करते हैं कि एजेंट के मुख्तलिफ टाइप हो सकते हैं। किस तरह कि यहाँ पे गाइज अगर ह्यूमन एजेंट है तो ह्यूमन क्या करेगा, रोबोटिक एजेंट है तो वो क्या करेगा। तो यहाँ पे हम क्लासिफिकेशन करते हैं मतलब एजेंट्स की कि सेम एनवायरनमेंट में रोबोट भी हो सकता है और ह्यूमन भी हो सकता है, वो काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बारे में मतलब टाइप्स हम इस देखते हैं यहाँ पे। तो गाइज सबसे पहले हम बात करेंगे रोबोटिक एजेंट के बारे में। ठीक है, रोबोट भी एजेंट हो सकता है, सच एज कैमरा, इंफ्रा जो एक्सरेज है वगैरह, अल्ट्रासाउंड या जितने भी रोबोट्स हमारे पास हैं। तो गाइज यहाँ पे क्या है, रोबोट में क्या लगा होता है, कैमरा लगा होता है जिसके ज़रिए वो सेंस करता है और उसके जो आ, मतलब जो चीज़ें आपने प्रोवाइड की हैं उसके इफेक्टर्स वो कहलाएंगे जिससे वो आउटपुट देगा। ठीक है, तो यहाँ पे गाइस ह्यूमन एजेंट, जैसा कि हमने बात की भी कि ह्यूमन एजेंट जो है अपने ऑर्गन्स के थ्रू क्या करता है, सेंस करता है और उसके बाद जो हाथ पैर है या आ, मतलब मुंह है या इसी तरह गेस्चर्स है, ठीक है, बॉडी के मूवमेंट, तो उससे हम क्या करते हैं, उससे हम रिस्पॉन्स देते हैं। तो ये क्या हुआ, ह्यूमन एजेंट। अब गाइज यहाँ पे हम देखते हैं सॉफ्टवेयर एजेंट, ठीक है। तो एक सॉफ्टवेयर एजेंट भी हो सकता है आपके एनवायरनमेंट में। तो वो क्या करता है कि it is pre coded या प्रोग्राम्ड एजेंट, ठीक है। तो ये प्रोग्राम होते हैं, प्री कोडेड होते हैं कोई टास्क को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो इस तरह अगर हम देखें गेट सिक्योरिटी में, गेट सिक्योरिटी में एक प्रोग्राम लगा होता है, ठीक है। अगर आप अंदर होते हो और आपके पास कोई असलहा है तो वो आपको डिटेक्ट कर लेता है। तो ये बेसिकली क्या है, सॉफ्टवेयर एजेंट है, ठीक है। अब गाइस what agents have, ठीक है, एजेंट्स में कौन से terminologies यहाँ पे हो सकती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं परफॉर्मेंस ए परफॉर्मेंस मेजर के बारे में, ठीक है। तो it is the criteria which determines how much the agent is successful. तो आ, जो एजेंट है वो कितना सक्सेसफुल है, तो उस इसकी डिटर्मिनेशन हम कर सकते हैं, परफॉर्मेंस मेजर जो है उसमें हो सकता है। अब गाइस यहाँ यहाँ पे नेक्स्ट जो है बिहेवियर ऑफ एजेंट। तो बिहेवियर ऑफ एजेंट क्या है कि it is the performance action after perceiving the environment. तो बिहेवियर उसका ये है कि उसने एनवायरनमेंट को देखा, उसके बाद उसने बिहेव किया, तो किस तरह बिहेव किया, गुड किया बैड किया, ये तो अलग बात है, मगर बिहेवियर उसका क्या है, क्या वो एक्शन परफॉर्म करेगा, क्या वो आउटपुट देगा, तो इसको बिहेवियर कहेंगे। तो बिहेवियर भी यहाँ पे है। उसके बाद परसेप्ट जो है टर्मिनोलॉजी है जो कि एजेंट में होती है। परसेप्ट क्या करता है, मतलब परसेप्ट वो या तो उसमें नॉलेज बेस लगा है, ठीक है, the knowledge base agent है प्रोसीड ओनली the input, ठीक है। तो यहाँ पे गाइज इनपुट वो प्रोसेस प्रोसीड करेगा, ठीक है, नॉलेज बेस से। तो यहाँ पे जब हम परसीव करते हैं किसी चीज़ को, परसेप्ट में डालते हैं, तो यहाँ पे गाइज क्या है कि अगर हम ह्यूमन की बात करें तो हम जब चीज़ को देखते हैं और हम वो चीज़ हमारे माइंड में चली जाती है और माइंड में पैटर्न मैचिंग होती है और उसके बाद हमें पता चल जाता है, ओह गाइस मतलब मैंने तो ये देखा था, मैंने तो उसको पहचाना। तो यहाँ पे पैटर्न मैचिंग हमारे माइंड में होती है उसके, तो उसको हम क्या कहेंगे, परसेप्ट कहेंगे, ठीक है। अब गाइस परसेप्ट सीक्वेंस है, ठीक है। तो परसेप्ट सीक्वेंस बेसिकली क्या है कि the history of all the performed action, ठीक है, जितने भी एक्शन जो है परफॉर्म हो चुके हैं तो उसको परफॉर्म सीक्वेंस कहेंगे। मतलब कि जो हिस्ट्री है, ठीक है, जो हिस्ट्री है आपके माइंड सेट की, जितने भी चीज़ें आपको मेमोराइज है तो इनको हम परसेप्ट सीक्वेंस कहेंगे। अब गाइज नेक्स्ट हम बात करते हैं एजेंट फंक्शन। अब एजेंट फंक्शन क्या है, it is the map of all percept sequence an agent है, ठीक है। तो जितने भी आपके पास मतलब परसेप्ट सीक्वेंस एक नहीं हो सकता, आपकी हिस्ट्री जो है वो मुख्तलिफ हो सकती है, ठीक है। हिस्ट्री आपके मतलब मिसाल के तौर पे आप हम फैमिली से बात करते हैं वो अलग करते हैं, ठीक है। अगर हम किसी गर्लफ्रेंड से बात करते हैं तो वो अलग अंदाज में करते हैं। तो यहाँ पे गाइस मुख्तलिफ जितने भी हमारे पास हिस्ट्रीज क्लासिफिकेशन है तो उसके मैप को मतलब उस क्लासिफिकेशन को हम एजेंट फंक्शन कहेंगे, ठीक है। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।